हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस कि वीबोट T3 लाइट फोन में आप लोग डेवलपर ओप्शन को कैसे ला सकते हो अगर आपके पास एक वीबोट T3 लाइट फोन है और इस फोन में जो आपको डेवलपर मोट को एक्टिवेट करना है developer mode में जो बहुत सारे settings होते हैं और अगर आपको जो उनी settings में से कुछ changes वगरा करने हैं तो आपको जो developer mode को पहले activate करना होगा तब ही आप लोग developer mode में जो settings होते हैं उनको use कर पाएंगे अगर आपके फोन में developer mode नहीं है तो कैसे activate करेंगे कैसे developer mode को आप लोग ला सकते हो अपने फोन में तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाईस आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गाईस वीडियो को स्टार्ट करते है developer option को लाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस phone के settings में जाना है settings में जाने के बाद नीचे scroll down करेंगे तो आपको एक option में लगागा इस about phone का तो इस about phone पे click कर दीजिए click करने के बाद थोरा सा नीचे scroll down कीजिए तो आपको एक option में लगा software information का तो इस software information पे click कर दीजिए click करते build number का option में लगा और आपको इस build number के option पे 7 बार लगातार click करना है तो बहुत देखा देता हूं कैसे करने देख सकते हैं यहां नॉन स्टॉप साथ बार क्लिक करते रहना है गाई उसके बाद अपने फोन का जो भी पैटन पासपोर्ट या पीन होगा उसको डालना होगा डालने के बाद यहां पर ऑप्शन है गाई यूर नावर डेवलपर करना है सिस्टेम का ओप्शन मिलेगा सिस्टेम पे क्लिक करना है नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो डेवलपर आप्शन मिलेगा इस पे क्लिक करके देख सकते ओन होगया डेवलपर आप्शन अभी आप लोग इन सैटिंग्स को यूज कर पाएंगे तो कुछ इस तरीके स आप लोग अपने वीबो T3 लाइट फॉन में आप लोग डेवलपर ओप्शन को ला सकते हो तो कैसा लगए गाइस आप लोगो कोई वीडियो अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए मिलते कर ल